Everyone, welcome to Paathshala Study Academy. Hope you all guys are fine. सब बढ़िया मज़े में होंगे। बच्चों, पूरी कोशिश कर रहे हैं हम लोग अपनी तरफ से कि कम समय में अच्छी चीज़ें आपको समझाएं। हर तरफ से हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो YouTube हो, चाहे व्हाट्सएप हो, चाहे टेलीग्राम हो। जहाँ पे भी आप लोग हमको कांटेक्ट कर रहे हैं, हम वहाँ पे आपको रिप्लाईज़ दे रहे हैं। जहाँ पे आपको जो भी डाउट हो, आप चाहे हमारे वीडियो लेक्चर से रिलेटेड हो या आपके अपने पर्सनल डाउट्स हो, आपके सब्जेक्ट में कोई इश्यूज़ हो, कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है, आप हमको बेझिझक व्हाट्सएप कर सकते हैं। टेलीग्राम पे हमारे pdf नोट्स पड़े हुए हैं, टॉपिक वाइज हम उस पर रेगुलर अपडेट कर रहे हैं चीज़ों को। आप वहाँ से हमारे pdf नोट्स डाउनलोड करें ताकि आपको पूरा पूरा हेल्प मिल पाए। बच्चों, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं ENERGY का सेकेंड पार्ट। ENERGY का फर्स्ट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया था। आज सेकेंड पार्ट है उस चैप्टर का, जिसमें हम बेसिकली Transformation of Energy और कन्वर्जन, conservation और ये जो भी हमारा किस तरीके से ENERGY का यूज़ कर करके हम Hydro electricity बनाते हैं, ये सब चीज़ें हम पढ़ेंगे। तो let's start with this chapter. Basically it's a topic, let's start with. Thank you. Conversion of potential energy into kinetic energy. देखिए किस तरीके से कोई भी पोटेंशियल ENERGY काइनेटिक ENERGY में कन्वर्ट होती है। अब जिसको पोटेंशियल और काइनेटिक ENERGY में डाउट हो, वो हमारा पहला पार्ट इस ENERGY का देख ले। Potential energy changes to kinetic energy when it is put to use. मतलब जब भी कोई ऑब्जेक्ट मूविंग कंडीशन में होता है, काइनेटिक ENERGY वर्क कर रही होती है। ठीक है, इतना ध्यान रखें। जब भी रेस्ट से वो मूव करने लगेगा, काइनेटिक ENERGY वर्क में आ जाएगी, और जब रेस्ट पोजीशन में होता है उस टाइम उसकी पोटेंशियल ENERGY सबसे मैक्सिमम होती है। कैसे, ये देखिए <clears throat> एग्जाम्पल से। जैसे मान लेते हैं बच्चा एक ये हैमर है, ठीक, ये हैमर हमने उठाई हुई थी, रेज्ड पोजीशन में है, उस केस में इसकी पोटेंशियल ENERGY मैक्सिमम होगी। और जब हम इसको स्ट्राइक करते हैं और नीचे लेके जाते हैं, उस केस में इसकी काइनेटिक ENERGY एक्टिव हो जाती है, और उस काइनेटिक ENERGY की वजह से जब ये स्ट्राइक करता है नेल पे, वो नेल हमारी डाउनवर्ड्स पुश हो जाती है। ठीक है, तो किस तरीके से पोटेंशियल ENERGY काइनेटिक ENERGY में वर्क हुआ? जब भी आप पोटेंशियल ENERGY को काइनेटिक ENERGY में कन्वर्ट करना चाहते हो तो उस ENERGY को आपको वर्क कराना होगा, मतलब उसको यूज़ कराना होगा, तो कन्वर्जन स्टार्ट हो जाता है।
कुछ और एग्जांपल्स हैं, जैसे फॉलिंग स्टोन है, ऊपर से ईंटा गिर रहा है या पत्थर गिर रहा है। स्ट्रेच्ड बो जो धनुष होता है उसका जो बो है, अगर आप उसको स्ट्रेच करे हुए हैं तो वो उस टाइम पोटेंशियल ENERGY में है। जैसे ही आप उसको रिलीज़ करते हैं काइनेटिक ENERGY वर्किंग में आ जाती है। इसी तरीके से कंप्रेस्ड स्प्रिंग, स्प्रिंग को आपने कंप्रेस्ड करके रखा हो, उसके अंदर पोटेंशियल ENERGY है खूब, जैसे ही आप उसको रिलीज़ करते हैं वो पोटेंशियल ENERGY काइनेटिक ENERGY में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, तो ये तो एग्जाम्पल हो गए हमारे potential energy to kinetic energy के तीनों। ठीक, अब किस तरीके से एक ENERGY को दूसरे ENERGY में ट्रांसफॉर्म करते हैं, ठीक, conversion of one form of energy into another form, और इसको आप Transformation of Energy भी बोलोगे। ठीक है, तो conversion of one form of energy to another form हम ये देखते हैं। One form of energy can be converted into another form, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करना आसान है। कैसे करेंगे? एग्जाम्पल्स देखिए, जैसे स्टीम इंजन है, स्टीम इंजन की जो एनर्जीज़ हैं वो किस तरीके से चेंज हो रही हैं। सबसे पहले तो केमिकल ENERGY मतलब कोल, ठीक, कोल बर्न हुआ, केमिकल ENERGY, ठीक। अब यही केमिकल ENERGY कन्वर्ट होती है किसमें बेटा? हीट ENERGY में, ठीक। अब ये हीट ENERGY किसमें कन्वर्ट होगी? मैकेनिकल ENERGY. मैकेनिकल ENERGY मतलब वो इंजन हमारा वर्क करने लगा, ठीक है। अगला एग्जाम्पल है हमारा इलेक्ट्रिक मोटर या फिर फ़ैन का, ठीक, इलेक्ट्रिक मोटर या फ़ैन। इलेक्ट्रिक मोटर आपने ऑन किया, इलेक्ट्रिक ENERGY वर्क करने लगी, इलेक्ट्रिक ENERGY से वो मैकेनिकल ENERGY में कन्वर्ट कर देता है, जिसमें कि आप कोई भी वर्क करा रहे हो, जैसे कि वाटर एक्सट्रैक्ट कर रहा है, फ़ैन है वो भी मैकेनिकल मशीन की तरह ऑपरेट करने लगता है। स्विच ऑन करते हैं, electrical energy to mechanical energy. इसके बाद आता है इलेक्ट्रिकल हीटर, या फिर आप इसको बोलिए अवन, गीज़र, टोस्टर। इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिकल ENERGY से हीट ENERGY में कन्वर्ट होते हैं। किसमें? इलेक्ट्रिकल ENERGY से हीट ENERGY में। अब इलेक्ट्रिक ENERGY से हीट ENERGY में कैसे होता है? जब भी आप अवन ऑन करोगे इलेक्ट्रिसिटी, ठीक, और वो हमको देता क्या है बेटा? हीट ENERGY, ठीक। तो ये एक कन्वर्जन हो गया। यही चीज़ अवन में होती है, गीज़र में होती है, टोस्टर्स में होती है। ये नॉर्मल आप चीज़ों को समझ सकते हैं। Loud speaker, electrical energy to sound energy, भाई इलेक्ट्रिक से वो चलता है और प्रोड्यूस आउटपुट क्या देता है? साउंड। मतलब आप बेसिकली देखिए इनपुट वो क्या ले रहा है और आउटपुट क्या निकल रहा है, इतने में आपका कन्वर्जन हो जाएगा। फोटोसिंथेसिस एक प्रोसेस है, आप सब जानते हैं, प्लांट्स करते हैं। इसमें क्या होता है, लाइट ENERGY का यूज़ होता है और क्या निकल के आता है बच्चा बाहर? केमिकल ENERGY, ठीक है, ये भी एक कन्वर्जन हो गया।
अब इसके बाद जो टॉपिक है ये हमारा है Conservation of Energy. ये कन्वर्जन से अलग है। Conservation of Energy मतलब एनर्जी बेसिकली है कि जब भी एनर्जी वन फॉर्म से अनदर फॉर्म में जाएगी तो एनर्जी में कोई लॉस नहीं होता, वो कंजर्व होती है भले दूसरे फॉर्म में हो। ठीक, देखिए समझते हैं इसको। During conversion of energy from one form to another form, some part of energy changes to non useful form also. मतलब कभी-कभी जब कन्वर्जन होता है, Transformation होता है, तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि आपने पूरी एनर्जी को कन्वर्ट कर लिया, ट्रांसफॉर्म कर लिया, हो सकता है उसका कुछ पार्ट दूसरे फॉर्म में चला गया, ठीक, वो नॉन यूज़फुल है, हमारे लिए नहीं है। लेकिन एक बात होती है कि जो यूज़फुल फॉर्म है और जो नॉन यूज़फुल फॉर्म है, जब इसका आप टोटल करोगे तो हमारा वो टोटल एनर्जी ही देगा, मतलब कोई एनर्जी का लॉस नहीं होगा। ठीक, एनर्जी रिमेन कंजर्व्ड। अब इसको समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। जब भी आप इलेक्ट्रिक मोटर है आपने ऑन करी बच्चा, ठीक, इलेक्ट्रिक मोटर आपने ऑन करी तो क्या देता है? साउंड देता है, हीट देता है, और जिस पर्पज़ से आपने ऑन करी है वो देगा। ठीक, तो इन एन इलेक्ट्रिक मोटर मान लेते हैं hundred joule of electric energy आपने यूज़ करी, तो उसकी मैकेनिकल एनर्जी जिसके लिए हमने ऑन किया मान लेते हैं उसमें सिक्सटी जूल हमको आउटपुट दे रहा है, तो बाकी की फोर्टी जूल बच्चा कहाँ जाएगी? साउंड और हीट में, या और भी चीज़ें जो फ्रिक्शन के उसमें आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि फ्रिक्शन का यूज़ नहीं है, फ्रिक्शन लेस चीज़ है, ठीक, तभी हम ये एनर्जी कंजर्व कर सकते हैं, अदरवाइज़ प्रैक्टिकली ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, फ्रिक्शन वर्क करता है। लेकिन यहाँ पे आइडियल कंडीशन हम ले रहे हैं कि फ्रिक्शन नहीं है, इसलिए जो सिक्सटी, जो हंड्रेड जूल का जो यहाँ पे इनपुट था हमारा, ये फोर्टी और सिक्सटी के फॉर्म में आ जाता है। ठीक है, इसके बाद है law of conservation of energy. Total energy is always conserved. जब भी आपसे कोई पूछे कि भैया law of conservation of energy क्या है, आप बोलोगे total energy is always conserved, no energy loss is there. ठीक, एग्जाम्पल में आप ये वाला कोट कर सकते हो इलेक्ट्रिक मोटर का, ये होता है law of conservation of energy. अब ये Conservation जो है बेसिकली मैकेनिकल एनर्जी में कैसे वर्क करता है ये भी समझ लीजिए। ठीक, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, explain the conservation of energy in mechanical energies, या फिर how the transformation of potential energy to kinetic energy takes place using the law of conservation. मतलब कंजर्व भी कराना है एनर्जी को, किस तरीके से यूज़ हो रहा है, उसको समझाने के लिए पहले आप एग्जाम्पल देख लीजिए। इस एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा कि मैकेनिकल एनर्जी मतलब जो पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी में जो कंजर्वे जो कन्वर्जन होता है उस केस में ये लॉ ऑफ Conservation कैसे वर्क कर रहा है।
देख लीजिए, मान लीजिए एक ये बॉल है ए पॉइंट पे, ठीक, एच हाइट पे ये बेटा ऊपर रेज की हुई है हमने, ठीक। अब इस पॉइंट पे, ए पॉइंट पे पोटेंशियल ENERGY हमारा मैक्सिमम होगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ से बॉल उठा के ऊपर ले गए तो इस टाइम बॉल हमारी मैक्सिमम पोटेंशियल ENERGY पे, काइनेटिक ENERGY हमारा ज़ीरो है, ठीक। और इस टाइम जो पोटेंशियल ENERGY होता है वो इक्वल टू होता है the work done in taking that ball to that point A. जितना वर्क डन आपको इतना ऊपर ले जाने में लगा, जितनी ENERGY आपकी ऊपर ले जाने में लगी, वो पोटेंशियल ENERGY के बराबर है। हम मान लेते हैं उसको ई। इस टाइम काइनेटिक ENERGY ज़ीरो होगा, ठीक। बॉल छोड़ देते हैं, जैसे ही वो एच बाई टू डिस्टेंस पे आ जाती है, इस केस पे हाफ पोटेंशियल ENERGY उसकी कन्वर्ट हो जाएगी किसमें बच्चा, काइनेटिक ENERGY में। तो इस टाइम काइनेटिक ENERGY की वैल्यू हो जाएगी ई बाई टू। क्यों? क्योंकि जो पोटेंशियल ENERGY हाफ कन्वर्ट हुई ना, तो ई बाई टू के ई के बराबर हो गया। और पोटेंशियल ENERGY अब कितनी बचेगी, जब उसमें से ई बाई टू चला गया तो ये ई बाई टू बचेगी। तो इस पॉइंट पे जब बॉल हाफ डिस्टेंस कवर कर चुकी है, पोटेंशियल ENERGY और काइनेटिक ENERGY इक्वल होते हैं, ठीक। ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि कब potential energy kinetic energy equal होंगे, जब वो हाफ वर्क कर चुके हैं या हाफ डिस्टेंस ट्रैवल कर चुकी है। जैसे ही वो स्ट्राइक करती है <clears throat> नीचे अर्थ पे, इस केस में पूरी पोटेंशियल ENERGY काइनेटिक ENERGY में कन्वर्ट हो जाती है और काइनेटिक ENERGY हमारा बच्चा हो जाता है ई और पोटेंशियल ENERGY हो जाता है ज़ीरो, ठीक है। किस पॉइंट पे? सी पॉइंट, ठीक है, समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से वर्क करता है जब भी आप मान लेते हैं वो जो रोलर कोस्टर होता है वो भी इसी कंडीशन में वर्क करता है। ऊपर से जब वो नीचे की ओर आएगा उस टाइम पोटेंशियल ENERGY उसका, जब ऊपर था तो पोटेंशियल ENERGY मैक्सिमम है, काइनेटिक ENERGY ज़ीरो है। जैसे वो नीचे आ जाता है उस केस में पोटेंशियल ENERGY ज़ीरो और काइनेटिक ENERGY मैक्सिमम हो जाती है। उसी काइनेटिक ENERGY की वजह से वो दोबारा ऊपर चला जाता है, ठीक, और वो स्विंग की तरह से रोलर कोस्टर हमारा चलता रहता है। अब देखिए production of hydro electricity, last topic है हमारा इसमें ENERGY चैप्टर का। Hydro electricity जो बन रही है ये भी बेसिकली ENERGY कन्वर्ट हो के बनती है, ठीक। सबसे पहले जो फ्लोइंग वाटर है हमारा बच्चा, उसको हम कलेक्ट कर लेते हैं एक हाई ऑल्टीट्यूड पे, ठीक। वो हाई अल्टीट्यूड पे जो पानी हमने कलेक्ट कर लिया, क्या है उसके पास अब पोटेंशियल ENERGY है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। अब ये पोटेंशियल ENERGY कन्वर्ट कर देंगे हम काइनेटिक ENERGY में। कैसे? पानी को हमने टरबाइन के ऊपर छोड़ दिया, जैसे ही हमने डैम ओपन किया उसकी पोटेंशियल ENERGY कन्वर्ट हो गई बच्चा किसमें, काइनेटिक ENERGY में। अब ये काइनेटिक ENERGY क्या करता है, उस टरबाइन को रोटेट करा देता है, ठीक है। जैसे ही टरबाइन रोटेट करेगा, आर्मेचर जनरेटर का रोटेट करने लगेगा, और जब जनरेटर रोटेट कर गया तो प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट हो गया। तो इस तरीके से देखिए किस तरीके से एनर्जी का यूज़ कर करके हमने इलेक्ट्रिसिटी भी बना ली, ठीक। यहाँ पे बच्चा एनर्जी का सेकंड पार्ट भी कंप्लीट होता है, दोनों पार्ट हमने समझा दिए हैं, कोशिश करी। 10 से 15 मिनट के लेक्चर्स हैं सारे, हम कोशिश कर रहे हैं कि 10 से 15 मिनट में आपको टू द पॉइंट चीज़ों को समझाएँ, टू द पॉइंट आप समझ जाएँ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। होप आज फिर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। Do share these lectures to everyone ताकि हर किसी को हम हेल्प कर पाएँ विदाउट एनी सेल्फिशनेस। जितना हो जाए आप हेल्प करिए सबको, ठीक। जहाँ पे भी इश्यूज़ हैं आप हमको टेलीग्राम, व्हाट्सएप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, जहाँ भी आपको अच्छा लगता है वहाँ पे हमसे डिस्कस कर सकते हैं अपनी चीज़ों को, अपनी प्रॉब्लम्स को, हर चीज़ से रिलेटेड, उस Education से रिलेटेड हो, we will be there to help you. See you soon again guys, हम फिर से सुने मिलेंगे यहाँ पे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good luck and be happy. Bye bye, take care.